जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये है हमारा भूगोल का पुस्तक और इसका आज हम लोग पहला चैप्टर करेंगे इसका प्रश्नोत्तर, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। यह है bharti bhavan का पुस्तक। तो चलिए हमारा
ये देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न में दो ही हैं जो कह रहे हैं कि संसाधनों के कौन वर्ग कौन कौन है ये लिखना है, और पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था ये लिखना है। और उसके बाद लघु उत्तरीय में हम लोग आ जाएंगे तो देखिए लघु उत्तरीय में भी पांच क्वेश्चन है और दीर्घ उत्तरीय में तीन क्वेश्चन है। इसीलिए मैं चलता हूँ सबसे पहले दीर्घ अति लघु उत्तरीय प्रश्न के उत्तर देने। तो चलिए हम लोग चलते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न से शुरू करते हैं।
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये है हमारा पहला क्वेश्चन जो कहता है कि संसाधन के दो वर्ग कौन-कौन से हैं। तो इसका उत्तर देख लीजिए, पहला है प्राकृतिक संसाधन और दूसरा है मानवकृत संसाधन। पहला क्वेश्चन हमारा हो गया। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था। तो ये देखिए प्रथम ईस्वी पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, जबकि द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। तृतीय पृथ्वी सम्मेलन 2002 ईस्वी में हुआ था। तो ये देख लीजिए हमारा दूसरा नंबर भी क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है।
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यह है लघु उत्तरीय प्रश्न का पहला क्वेश्चन जो कहता है कि खनिज भंडार कब संसाधन बनते हैं, इन्हें किस वर्गों के अंतर्गत रखा जाता है। तो इसका उत्तर आप लोग देख सकते हैं कि जब खनिजों का
जब खनिजों का महत्व बढ़ने लगा और लोगों ने अपनी कुशलता का प्रदर्शन करके उनका निष्कासन करना प्रारंभ किया तथा उपयोग में लाया गया तो वे भंडार संसाधन बन गए। इन्हें प्राकृतिक संसाधन वर्ग में रखा जाता है जो अनवीकरणीय संसाधन है। तो ये देख लीजिए हमारा पहला नंबर क्वेश्चन जो कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं दूसरे नंबर क्वेश्चन की तरफ। दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि नवीकरणीय संसाधनों के दो उदाहरण दें। तो इसका उत्तर देख लीजिए, वैसे संसाधन जो भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा पुनः प्राप्त किया जा सकते हैं वे नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, मछलियाँ तथा जल विद्युत इत्यादि। तो ये हमारा दूसरा नंबर भी कंप्लीट हो चुका है। तीसरा नंबर आप लोग देख सकते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है मानवकृत किन्हीं चार संसाधनों के नाम लिखें। तो वे संसाधन जिन्हें मनुष्य द्वारा निर्मित किया जा सकता है उसे मानवकृत संसाधन कहते हैं। मानव जनित संसाधनों के चार उदाहरण होते हैं, जैसे सड़क, भवन, रेल लाइन, शिक्षण संस्थान इत्यादि। तो यह हमारा तीसरा नंबर भी क्वेश्चन का कंप्लीट हो चुका है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम लोग ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है जैव तथा अजैव संसाधनों से आप क्या समझते हैं। तो ये देख लीजिए इसका उत्तर जीवमंडल में विद्यमान और उससे प्राप्त होने वाले विभिन्न प्रकार के जीव जैसे पशु पक्षी, मछलियाँ, पेड़ पौधे और स्वयं मनुष्य भी जैव या अजैविक जैविक संसाधन कहे जाते हैं। सभी जैविक संसाधन नवीकरणीय संसाधन होते हैं। इसी प्रकार वातावरण में उपस्थित सभी प्रकार के निर्जीव पदार्थ जैसे खनिज, चट्टानें, मिट्टी, नदियाँ, पर्वत इत्यादि जैव या अजैव संसाधित अजैविक संसाधन कहे जाते हैं। तो ये हमारा चौथा नंबर भी कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं हम पांचवें नंबर क्वेश्चन की तरफ।
ये देखिए हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि मानव के लिए संसाधन क्यों आवश्यक है। तो ये देखिए, वे साधन जिनके द्वारा किसी भी राष्ट्र प्रगति कर सकता है, कोई भी राष्ट्र प्रगति कर सकता है, संसाधन कहे जाते हैं। संसाधन चाहे प्राकृतिक हो या मानव निर्मित, किसी भी राष्ट्र की प्रगति के लिए
परंपरा आवश्यक है। इन्हीं पर लोगों की संपन्नता निर्भर करती है। प्राकृतिक संसाधन मृदा, जल, वनस्पति और खनिज का मानव प्राणियों के लिए अपना विशेष महत्व है। संसाधन के अभाव में जीवन की जीवन की कल्पना असंभव है। ये देख लीजिए हमारा कंप्लीट हो चुका है लघु उत्तरीय का जितना भी प्रश्न है। और अगर आप लोगों ने यहाँ तक देख रखा है तो आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ कि मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि एन और प्लस में bharti bhavan दोनों पुस्तक से आप लोगों को मैं क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा। इसीलिए आप लोग लिंक मतलब कमेंट कर दीजिएगा वैसे कि आप लोगों को अगली वीडियो किस पर चाहिए। अगर चाहिए होगा तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है।
अब ये देख सकते हैं, ये क्वेश्चन है दीर्घ उत्तरीय का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्या कहता है कि संसाधन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देते हुए स्पष्ट करना है। तो इसका उत्तर देख लीजिए कि हमारे पर्यावरण में पाई जाने वाली प्रत्येक वस्तु जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करती है संसाधन कहलाती है। शर्त यह है कि वस्तु तकनीकी की तकनीकी रूप से सुगम, आर्थिक रूप से उपयोगी तथा सांस्कृतिक रूप से मान्य हो। संसाधन की कुछ प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित होती हैं। ये निम्नलिखित होती हैं, ये कौन-कौन सी हैं ये देख सकते हैं कि ये उपयोगी होते हैं, ये साधारणतया सीमित मात्रा में पाए जाते हैं। और आगे देखते हैं, आगे देख सकते हैं, आगे कहता है कि ये वस्तुएं सेवाओं के निर्माण में उपयोगी होते हैं। संसाधनों की उपयोगिता विज्ञान एवं तकनीक के विकास के साथ-साथ बदलती रहती है। संसाधन के दो प्रमुख प्रकार होते हैं, प्राकृतिक संसाधन एवं मानव निर्मित संसाधन। ये देख सकते हैं हमारा दीर्घ उत्तरीय का पहला क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि संसाधन हुआ नहीं करते बना करते हैं, इस कथन की विशद व्याख्या करें। तो इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए कि संसाधन हुआ नहीं करते बना करते हैं, इस कथन की व्याख्या करते हुए यह कहा जा सकता है कि संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व उसकी उपयोगिता पर निर्भर करता है। संसाधन हुआ नहीं करते बना करते हैं, इस सिलसिले में कुछ उदाहरण दिए जा सकते हैं। क्या उदाहरण दिए जा सकते हैं ये आप लोग को देख लेना है। जैसे में छोटा नागपुर के खनिज भंडार का बहुत समय तक कोई महत्व नहीं था, लेकिन जब खनिजों का महत्व समझा जाने लगा तो लोगों ने अपनी कुशलता का परिचय देते हुए उनका निष्कासन करना शुरू कर दिया और उन्हें उपयोग में लाया तो वे खनिज संसाधन बन गए। इन इन खनिजों ने छोटा नागपुर क्षेत्र को आर्थिक विकास का अवसर प्रदान किया। इसी प्रकार पश्चिमी घाट में जोग जल प्रपात बहुत समय तक जल की धारा बहता रहा। जब शक्ति के विकास में इसका उपयोग पन बिजली के उत्पादन के लिए किया जाने लगा किया जाने लगा तो वह संसाधन बन गए। इसी तरह नदियां तभी संसाधन बन पाती हैं जब मानव उनका उपयोग सिंचाई में, जल विद्युत में,
मत्स्योद्योग में, जल यातायात में और ऐसी ही अनेक आर्थिक क्रियाओं में करने लगता है। भूगोलवेत्ता भूगोलवेत्ता जिम्मरमैन ने ठीक ही कहा था कि संसाधन हुआ नहीं करते, बना करते हैं। ये देखिए, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोगों को ये याद कर लेना है। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगर अगले क्वेश्चन चलने की तरफ से मैं आप लोगों को ये कह देना चाहता हूँ कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि bharti bhavan के पुस्तक के एक एक जो भी चैप्टर है सभी का क्वेश्चन आंसर मैं करवाऊंगा। इसलिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। अब देखिए, अब आ चुका है हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि आर्थिक विकास के साधन के रूप में मानव के महत्व पर प्रकाश डालें। तो इसका उत्तर आप लोग देख सकते हैं कि मानव स्वयं एक संसाधन है। आर्थिक साधन के रूप में मानव का अधिक महत्व है। विश्व में अनेक अवयव बिखरे पड़े हैं, मानव उनका पता लगाता है, फिर वह अपनी बुद्धि, प्रतिभा, तकनीकी ज्ञान और कुशलता से अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए, अपने आर्थिक विकास के लिए उनके उपयोग की योजना बनाता है और उनका उपयोग करता है।